हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल है? I think आप लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों आज मैं आपके लिए यहाँ पर बहुत ही एक इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आया हूँ। जैसे कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख ही सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है ऐसे करो तैयारी CSIR NET exams की, होगा 100% सिलेक्शंस। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आप लोगों को कुछ टिप्स देने आया हूँ। अगर आप इन टिप्स को फॉलो करते हो तो 100% आपका CSIR NET का एग्जाम क्लियर होगा। क्योंकि यार हम कितना पढ़ें, बार-बार कितना पढ़ें, ठीक है। और ये उन लोगों के लिए भी है जो लोग यहाँ पे फर्स्ट टाइम देने जा रहे हैं और जिनकी तैयारी यहाँ पे ऑलमोस्ट हो चुकी है। एक चीज़ का ध्यान रखें कि दिसंबर वाले पेपर की मैं बात कर रहा हूँ, तो इसका मतलब यह है कि मैं मान के चल रहा हूँ कि आप में से बहुत लोगों ने 50% सिलेबस से ज़्यादा कंप्लीट कर लिया होगा। ठीक है, तो ये उन्हीं के लिए है, ठीक है, कि कैसे हम जो हमारा टाइम रह गया है उसको हम यूटिलाइज करें और 100% सिलेक्शंस की हम यहाँ पे बात करें। ठीक है, तो चलिए फिर मैं आपके लिए कुछ पॉइंट लेके आया हूँ। इन पॉइंट्स को यहाँ पे हम वन बाय वन डिस्कस करते हैं। तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहला जो पॉइंट है यहाँ पे आप लिख सकते हैं, यहाँ पे देखो प्रिपेयर एप्टीट्यूड। यार एप्टीट्यूड भी बहुत जरूरी है। मैंने देखा है कि जो हमारे Physics बैकग्राउंड के स्टूडेंट्स होते हैं या साइंस बैकग्राउंड के जो भी स्टूडेंट हैं, चाहे वो केमिकल साइंस से बिलोंग करते हों, मैथमेटिकल साइंस के हों या फिजिकल साइंस के हों, वो एप्टीट्यूड कम पढ़ते हैं। उनको लगता है कि यार एप्टीट्यूड के एक दो क्वेश्चन तो मैं ऐसे ही कर लूंगा, लेकिन नहीं, प्रॉपर एप्टीट्यूड की भी प्रैक्टिस करो। क्योंकि अगर आप एप्टीट्यूड की प्रैक्टिस करते हो तो अगर आपने 10 क्वेश्चन भी लगा दिए तो 20 मार्क्स आपके बन गए, और ये जो 20 मार्क्स हैं ये आपके रैंक बूस्ट करने का काम करेंगे। ठीक है, तो इसलिए एप्टीट्यूड को भी पढ़ना शुरू कर दीजिए। उसके बाद है पॉइंट टू, प्रैक्टिस क्वेश्चंस। ठीक है, देखो आप लोगों ने बहुत सारी थ्योरी ऑलरेडी पढ़ ली होगी, मैं ऐसा मान के चलता हूं, क्योंकि दिसंबर का एग्जाम अगर आप टारगेट कर रहे हो तो अभी हमारा अक्टूबर का महीना आने वाला है। इसका मतलब है कि आप लोगों ने नियर अबाउट 60 टू 50% थ्योरी आप लोगों ने पढ़ ली है। अब आप लोगों को क्या करना है, इसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस लगाने हैं। प्रैक्टिस क्वेश्चंस करिए, PYQs करिए। ठीक है, अब आप बोलोगे सर प्रैक्टिस क्वेश्चंस कहाँ से, या जो भी आपको मिले ना, चाहे आपको बार के क्वेश्चंस मिले वो करो, आपको GATE के क्वेश्चंस मिले वो करो, CSIR NET के क्वेश्चन तो है ही हैं, जेट्स के क्वेश्चंस लगाओ, टिफर के क्वेश्चंस लगाओ, बहुत सारे क्वेश्चंस आपके पास हैं। अब आप इन क्वेश्चंस को एज ए प्रैक्टिस क्वेश्चंस लेके भी कंसीडर करके तैयारी कर सकते हो। और PYQs लगाओ CSIR NET के, क्योंकि PYQs लगाने से हमको एक मोटा-मोटा रफली आइडिया मिलता है कि इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। ठीक है, तो ये भी आप करो।
उसके बाद है third point, makes proper short notes. अब देखो आपने इतना थ्योरी कवर कर लिया है, मोटे मोटे रजिस्टर बना लिए होंगे, तो जो मोटे मोटे रजिस्टर होते हैं वो एग्जाम टाइम में आप उनसे नहीं पढ़ पाओगे। तो अब आप लोग क्या करो, आप लोग यहाँ पे कुछ ए फोर शीट्स उठाओ, है ना, मुश्किल से दस बारह ए फोर शीट्स उठाओ हर पेपर। जैसे क्लासिकल मैकेनिक्स के आपको शॉर्ट नोट्स बनाने हैं तो कोशिश करो विद इन एट पेपर, यानी कि ए फोर के आपको छह पेपर या आप सेवन पेपर में उसको कंप्लीट कर दीजिए। मतलब केवल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वहां पे लिखिए जो आप एग्जाम के समय उठाओ, रिकॉल करो और सीधा चले जाओ। तो मेक्स प्रॉपर शॉर्ट नोट्स, ठीक है, या आप बनाइए। शॉर्ट नोट्स में आप वो चीज लिख सकते हैं जो आपको याद नहीं रहता, कोई फॉर्मूला है, कोई नंबर है, कोई डिजिट है, तो उसको आप वहां पे मेंशन कीजिए, ठीक है। इसके बाद जो हमारा मैं फोर्थ पॉइंट मैंने आपको बता ही दिया है, PYQ क्वेश्चंस आपको लगाना है बढ़िया तरीके से। देन टेस्ट सीरीज, ठीक है, टेस्ट सीरीज टाइम टाइम पे लगाते रहो। अब जैसे कि मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, इतना सिलेबस आप ऑलमोस्ट खत्म कर चुके हो, अब आपकी प्रोग्रेस क्या है, आपका लेवल कहां पर है, कैसे जज करोगे, तो इसके लिए टेस्ट सीरीज लगाओ, सब्जेक्टिव टेस्ट सीरीज लगाओ पहले। जैसे आपने क्लासिकल मैकेनिक्स पढ़ा, आपने क्वांटम मैकेनिक्स पढ़ा, आपने मैथमेटिकल Physics पढ़ा, तो पहले आप सब्जेक्टिव टेस्ट सीरीज लगाओ, यानी कि हर सब्जेक्ट की टेस्ट सीरीज लगाओ, उससे आपको सब्जेक्ट के अंदर कॉन्फिडेंट आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आप मॉक टेस्ट लगाओ। तो पहले सब्जेक्टिव टेस्ट लगाओ, उसके बाद मॉक टेस्ट लगाओ। अब आप बोलोगे सर ये कहाँ से मिलेंगे, तो आप हमारी वेबसाइट पे आके ले सकते हो, I F S online dot com पे आप हमारा ऐप डाउनलोड कर लीजिए, उसके अंदर आपको test series, mock test, mock test सब कुछ मिलता है, ठीक है। उसके बाद है रेक्टिफाई योर मिस्टेक्स, जो हमारा सिक्स पॉइंट है। अगर हम सिक्स पॉइंट की बात करें तो रेक्टिफाई योर मिस्टेक्स, तो आपको क्या करना है, अपनी मिस्टेक से आप सीखना है। आप क्वेश्चन में क्या एरर कर रहे हो, क्या आपके कॉन्सेप्ट हैं, अगर आपके कॉन्सेप्ट ठीक नहीं है तो उन कॉन्सेप्ट के ऊपर काम करो और उनको आप रेक्टिफाई करो, प्रॉपर वे में उनको रेक्टिफाई करो, जिससे कि जब आप एग्जामिनेशन सेंटर के अंदर बैठो तो एरर करने की जो प्रोबेबिलिटी हो वो वन परसेंट हो, जीरो परसेंट में नहीं बोल सकता, कहीं ना कहीं तो आप एरर करोगे ही, लेकिन एरर को कम से कम करने की प्रैक्टिस करो। उसके बाद है यहाँ पे रिवाइज फॉर्मूले, ठीक है। अब जैसे आपकी क्वांटम मैकेनिक्स है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी है, मैथमेटिकल Physics है, ठीक है, एटमॉल है, मतलब इसके अंदर बहुत सारे फॉर्मूलेज होते हैं। अब आप एग्जाम के अंदर बैठ के फॉर्मूले ड्राइव तो करोगे नहीं, डेरिवेशन तो करोगे नहीं, क्योंकि 75 क्वेश्चंस करने हैं। तो अब हर क्वेश्चंस को ड्राइव करके करना इम्पॉसिबल टास्क है। तो आप क्या करो, लिस्ट बनाओ, फॉर्मूलों की, और उन फॉर्मूले को रोज बैठ के रिवाइज करो, ठीक है। इससे आपका एग्जामिनेशन सेंटर में बहुत टाइम बचेगा, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हमारा एट्थ पॉइंट है वो है लीव टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस। आपको टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस को छोड़ना आना चाहिए। मैंने देखा है अक्सर स्टूडेंट टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चंस के पीछे लग जाते हैं। जैसे सपोज करो आपने क्वेश्चन नंबर वन करा, टू करा, थ्री करा, फोर करा, अब फिफ्थ क्वेश्चन में आप अटक गए, आप लगे पड़े हो अननेसेसरी उस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। उससे होगा क्या, वो क्वेश्चन तो चलो आपसे सॉल्व हुआ नहीं, लेकिन जो टाइम आप दूसरे क्वेश्चंस को दे सकते थे वो टाइम भी आपने किल कर दिया उस एक क्वेश्चन के पीछे। तो मेरा मानना यह है कि आप जो टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन होते हैं उसको एक मिनट दीजिए, अगर नहीं होता है तो छोड़ दीजिए। वैसे भी क्वेश्चन पढ़ के पता लग जाता है कि होगा या नहीं होगा। फिर भी अगर आप एक चांस लेना चाहते हो लीजिए, बहुत अच्छी बात है, हमको अपने ऊपर कॉन्फिडेंट होना चाहिए। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि भाई बहुत टाइम जा रहा है तो क्वेश्चन को छोड़ दीजिए, क्योंकि हमारा जो सबकॉन्शियस माइंड है इस तरीके से डिजाइन है कि जब आप दूसरा क्वेश्चन करोगे तो वो जो पहला क्वेश्चन जिसमें आप फंसे हुए थे, अटके हुए थे, वो अंदर ही अंदर कैलकुलेट करता रहता है हमारा सबकॉन्शियस माइंड। और फिर एक मोमेंट ऐसा आएगा आपको क्वेश्चन क्लिक कर जाएगा और आप कर दोगे। तो उस समय पे उस क्वेश्चन के पीछे मत लगो, बाद में कर लेना, क्योंकि अगर आपने उसी क्वेश्चन में पाँच दस मिनट लगा दिए तो बाद के क्वेश्चंस के लिए टाइम कहाँ से लाओगे, ठीक है। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि लीव टाइम कंज्यूमिंग क्वेश्चन और इसकी प्रैक्टिस अभी से करना शुरू कर दो। आपको ये पता होना चाहिए कौन सा क्वेश्चन छोड़ना है, कौन सा क्वेश्चन नहीं छोड़ना है, किस क्वेश्चन में कितना टाइम लगेगा, किस क्वेश्चन में कितना टाइम नहीं लगेगा। ये आपको अभी से प्रैक्टिस करना है, क्योंकि एग्जामिनेशन सेंटर में जाके आप एक्सपेरिमेंट नहीं कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद है most important point nine point, leave hard topics and new topics. अगर सपोज करो आपको कोई टॉपिक बहुत टफ लगता है, ठीक है, आपको लगता है कि यार इस टॉपिक को मैं दो बार पढ़ लूँ, तीन बार पढ़ लूँ, समझ में नहीं आएगा, तो छोड़ दो। बहुत सारा सिलेबस है, उसको आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तो अगर एक दो टॉपिक आपको हार्ड लगते हैं छोड़ो, ठीक है। मैं ये नहीं कहूँगा कि जो मुझे हार्ड लगता है वो आपको हार्ड लगता है। आप डिसाइड करो कि कौन से टॉपिक आपके लिए हार्ड है। जो टॉपिक आपको हार्ड लगते हैं अननेसेसरी, उसके पीछे टाइम वेस्ट मत करो, नहीं तो क्या होगा, इजी टॉपिक भी छूट जाएंगे उस हार्ड टॉपिक के चक्कर में। तो अननेसेसरी हार्ड टॉपिक के पीछे अपना टाइम वेस्ट मत करो, ठीक है। और लास्ट में जाते जाते इतना बोलूँगा कि काम रहो, बिल्कुल शांत रहो, किसी से कोई बात करने की ज़रूरत नहीं है। जो आपका जो ये एग्ज़ाम टाइम की जो प्रिपरेशन है, किसी को मत बताओ मैं नेट की तैयारी कर रहा हूँ, मैं GATE की तैयारी कर रहा हूँ, मैं जेआरएफ की तैयारी, किसी को मत बताओ, क्यों आप पेरेंट्स को पता है, ख़त्म। रिलेटिव्स को मत बताओ, फ्रेंड्स को मत बताओ, क्योंकि वो बात बात पे आपको टोकेंगे, रिजल्ट्स क्या रहा, हैं, नंबर कितने आए मत बताओ, क्योंकि जब सिलेक्शन होगा ऑलरेडी पता लग जाता है। जब आम के पेड़ पे आम आते हैं ना, सबको पता लग जाता है कि ये आम आने वाला है, उससे पहले आम का पेड़ शांत खड़ा रहता है, ठीक है। तो जब आपका रिजल्ट आएगा लोगों को खुद ही पता लग जाएगा। अपने मुंह से मत बताओ कि तैयारी कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, क्योंकि हमारे रिलेटिव्स, हमारे फ्रेंड्स खुशी से ज़्यादा सैड हो जाते हैं कि यार ये तैयारी कर रहा है, इसका सिलेक्शन हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो मत पड़ो चक्कर में, किसी को नहीं बताना है। अपना ध्यान, अपना आराम से कमरे में बैठ के शांति से तैयारी करो, ठीक है। हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन हो जाएगा और कुछ नहीं है। जो चीज़ मैंने आपको बताई है, अगर आप ये कर रहे हो हंड्रेड परसेंट आपका सिलेक्शन है, ठीक है। बस अपने ऊपर विश्वास रखो, हम होंगे कामयाब एक दिन, ठीक है। बस इस चीज़ को अपना मोटिवेशन बना लो, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं आपसे किसी दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू। और अगर वीडियो लाइक अच्छा लगा हो तो लाइक करो, लाइक करोगे तो और भी वीडियो लेके आऊँगा, स्ट्रेटजी लेके आऊँगा, टाइम टेबल लेके आऊँगा, नोट्स कैसे बनाएं ये लेके आऊँगा, हर सब्जेक्ट के ऊपर एक वीडियो लेके आऊँगा, आपकी मैथमेटिकल कैसे पढ़ें, क्वांटम कैसे पढ़ें, क्लासिकल कैसे पढ़ें। बस आपका सपोर्ट चाहिए। इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है, और अच्छे अच्छे कमेंट करें, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, ठीक है, बाय बाय।